बेशर्मों की जब भी एक फौज खड़ी की जाएगी उसकी अध्यक्षिता के लिए अगर किसी को चुना जाएगा तो वो केवल और केवल सुदर्शन वाला सुरेश चौहान के ही होगा इस नफरती आदमी का दिन सांपे दाइक ता फैलाने से शुरू होता है और रात दंगे भड़काने की प्लानिंग पर सुरेश चौहान के कितना बड़ा नफरती है इसे आप बस इस बात से समझेए कि इसके जहर का खरीदार अप कोई गोदी मीडिया वाला तक नहीं बनना चाहता गोदी के बीच से ही आवाज निकल रही है कि तुम से ज्यादा सनातन धर्म का अपमान कोई भी नहीं कर सकता दमस्कार अदाब आप देख रहे हैं खबर अड़ा और आपके साथ मैं हूँ सुम्बुलीरम तरह तरह के हदकंडी अपना कर कभी सनातन धर्म का ठेकिदार बनने की कोशिश हो या किसी भी तरह से नीच्टा की हदे लांग कर मुसल्मानों को बदनाम करने के लावा आपने ना कोई और काम करते हुए सुरेश शोहान के को देखा होगा ना सुना होगा और ना ही कभी मेल मिलाब की बातें इसके मुँ से निकलती है और अब तो इसके नफरत तक का कोई खरिदार गोदी मंडली में भी नहीं बचा है लोग ना इसके विचारों से दूर भाग रहे हैं बलकि खुलकर इसके नफरती एजिन्दे को एक्सपोज भी कर रहे है आप अपने स्क्रीन पर जो तस्वीर देख रहे हैं वो एक स्पीड ब्रेकर की तस्वीर है जिसे सुरेश चोहान के निश शेयर कर इसे भी मुस्लिम धर्म से जोड़ कर उसका अपमान करने की कोशिश की है सुरेश चोहान के नाम किस नफरतगर्ड ने स्पीड ब्रेकर की तस्वीर शेयर कर ट्वीट किया साब धान कल कोई इस पर भी चादर ना चड़ा दे दंगाई के मुझे नफरत के जहर का जब बहाव इतना घिनोना हुआ तब गोधी मीडिया के बीच से ही इस नफरतगर्द को जवाब भी मिला इस तथाकतित हिंदु धर्म के ठेकेदार को इसके हाहाकारी बन चुके स्तनातनी गौरफ को आईना दिखाते हुए आज तक के न्यूज आंकर सुमांकर मिश्रा ने इस ट्वीट के जवाब में ट्वीट किया और सुरिष चोहान के किस नफरत पर दो टुक शब्दों में लिखा हिंदु धर्म की पहचान उसकी सहिशनुता और उसकी उदारता रही है ये ही हमारे धर्म को खुबसूरत बनाता है यूँ दूसरे धर्म पर सड़क्छा पोस्ट डाल कर आप औरों को मौका दे रहे हैं कि वो भी ऐसी चिचली पोस्ट करे हाँ अगर जिद इसकी है कि कौन क की जाहिलियत पर कोई फर्क पढ़ने वाला है हाला कि आप इसे जरूर गोधी मनाम गोधी के चश्मे से देख कर और समझ सकते हैं कि कैसे अब गोधी मीडिया भी सुरेश चोहान के जैसे नफरत बाजों से तंग आ चुकी है और इसे किसी भी हाल में नया पैमाना नहीं बन ने देना चाहती है जिस पर बाकी गोधी मीडिया को भी चलना पड़े क्योंकि सत्ता अगर बदली तो इनके भाग्ये भी बदल जाएंगे गोधी तो यह समझती है लेकिन यह सुरेश चोहान के नफरत के दलदल में डुबाने के जिस मिशन पर इस देश को निकल पड़ा ह वो तो खैर बातों से आगे की चीज़ है तो इस वीडियो पर क्या है आपकी राए हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर साजा कीजिए वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर कीजिए और साथ ही अगर आपने अब तक हमारे चानल खबर अड़ा को सब्सक्राइब नहीं